बिस्मिल्ला रख्मारों रहीम मैं सभी नाइन जैम सेलिंग की तरफ से आपकी खिद्मत में एक नई वीडियो के साथ एक नई एक मालूमात लेकर आपके पास इस वक्त नाइन जैम सेलिंग उसी कुर्णे पाक की आयद पर अमल करते हुए कि कुल हातु बुर्खान इनकों त देता चला जाओंगा अपना 22-23 साल का एक्सपिरिंस आप से जो है वो शेयर करूँगा और इन्शाला ताला मुझे अमीद है कि मैं सिर्फ यहां ही नहीं अपने मौला के पास भी इसका अजर पाऊंगा क्योंकि मैं हकीकते हाल आपको बता कर जाओंगा लोगों का धोका द आपको बताना चाहुगा लोगो बताते थे यह जो ज़ादूगर ने खुबारे में से कबूतर निकाला है इससे में कबूतर चुपाया उसको निकाला खैसे था हुड़ा गरते थे वह उसको लेते थे और जनार जी इसको पता चलता था जो जब रहुए इनको असल अकीद जल्दी ही हमारे साथ फ्रॉड किया जा रहा है तो उसके खिलाफ वज़ते हैं को समझ जाता था और जो मकार लोग होता थे वो उन्हीं से बात सीख लेता थे और आगे जाकर ब्यान जाए यह बहुत सारे टेक्ट्स हैं मैं स्या अकीक के बारे मैं आपको बताना चाओंगा कि मुझे साथ साल तक स्या अकीक नहीं मिला मैंने साथ साल तक स्या अकीक नहीं बेचा अगर कहीं किसी परानी इंगूठी में मिल जाता था मैं उसको भी फरनिश्ट करवाकर जरूर सेरोड कर देता था लेकिन नहीं मैं आ आपकर सियाकीक मुझे साथ साल के बाद एक जगा से मुझे एक तक्रीमन कोई दो तीन किलो जो था वो रफ सियाकीक मिल गया और मैं अब इनके इसको कटवाता हूं और उनके जरीये से सिर्फ और सर्विये स्टोन्स देता हूं और अल्ला का शुकर है सियाकीक इस वकित मेरे मेरे पास मौझूद है और यह मैं से लोट करता हूं सियाकीक के बारे में जो आहदीस हैं वो भी आप बहतरते के से जानते हैं और सियाकीक के जो ओरिजिनलडी है वो भी मैं आपको प्रूफ करूँगा नकली सियाकीक जो शीशों पर रगड़ा जाता है और शीशों पर बत जाते हैं आप मेरे एक्सपरिमेंट्स देखिए बलके आज मैं आपको प्रूफ ये करूँगा जो हैरत अंगेज है वीडियो में देखिए आपको खुद पता चल जाएगा कि असल सियाकीक और नकल सियाकीक दोनों शीशा काड़ देते हैं तो फिर इनका फर्क कैसे असल मे मालूम किया जाए आप वीडियो को गोर से देखिए एंड तक देखिए इंशाला तला मुझे अमीद है कि आप इस वीडियो को वेरी एजिली देखने के बाद असल सियाकीक और नकल सियाकीक में फर्क मालूम कर सकेंगे और हमेशा असल सियाकीक ही खरीदेंगे गरंटी के स जे बिसमिल्लाइ रखुन रहीम एक खवातिनों हज़रात नाइन जेम्स हीलिंग की तरफ से मैं साइध खरौन वस्त नकवी आपकी खिदमत में पेश खिदमत एक नए वीडियो के साथ एक ने नालेज के साथ आपको मालूम है कि नाइन जेम्स है कैसा अधारा जो जोहरात की की कोशिश करता है और कोशिश मेरी यही है कि आपको तमाम पत्थरों की पहचान के बारे में बताओं जैसे आप मेरी परानी वीडियो देख चुके हैं जिसमें जमुर्थ के बारे में जिसमें फ्रोजे के बारे में जिसमें अकीक के बारे में कि इनमें असल पत्थर कौन स वो असल पत्थर होता है तो मैं आपको उनकी बहुत सारी बातों को गलत प्रूफ करूँगा ये वो लोग हैं जो पत्थर के बारे में जरा सा भी इलम नहीं रखते इने यहीं नहीं पता कि उनकी hardness क्या होती है इसकी composition क्या होती है या आपकी body by work कैसे करता है आज की इस वीडियो में मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि कैसे एक पत्थर को फेक प्रूफ किया जाता है और कैसे उसको हम जज़ कर सकते हैं क्या शीशा जो है इसके उपर रगर लगा देने वाला हर पत्थर जो है वो जैनुवन होता है तो यह मैं आज आपको प् पत्थर जो के स्या अकीक हैं मैं आज आपको स्या अकीक जो है उसके बारे में बताना बसंद करूँगा कि स्या अकीक की ओरिजिनल्टी को कैसे चेक किया जाता है और स्या अकीक जो होता है और फर्दन फर्दन इन पत्रों को मैं आपके साथ चेक करता चला जाओंगा यह व लोग ये दावा करते हैं कि शीशे पर काटने वाला जो पत्थर होता है वो हर पत्थर असली होता है बेंधा बेवाकूफी है क्योंकि शीशे की बिचारगी तो हाडनेस दो से लेकर ढ़ाई से लेकर तीन तक है इससे जाद तो इसकी हाडनेस ही नहीं है तो इससे उपर हाडन है मैं आपको इसके कनारे के Premies पूर करकर ये दिखाता हूं कि यह देखी यह बिल्कुल साफ सरफिस है इसके उपर कुछ भी नहीं है और ये एक नखली अकीक है ठीक है जिसके कनारे गोल है जिसके बर मैं बताव चुका और ये देखी आप कि ये इसको मैं जरा से रगड़ता हूँ तो ये इसने इसके उपर निशानात डाल दिये हैं जिनको मिटाया भी जाए तो ये मिट नहीं सकते ये निशानात इसके डल चुके हैं ये भी एक नकली पत्थर है जो बजार में बेचा जा रहा है और ये इसके किनारे गोल है और इसके भी किनारे को मैं हलका से रगड़ता हूँ तो ये देखिए इसने भी इसको काड़ दिया है ये दो लाइने आपके सामने आ गई हैं ये ए इसके किनारों का एज मैं आपको तस्वीर में भी लोकेट करूँगा और आप ये देखिए कि इसको अगर रगड़ा जाए तो ये भी इसको काड़ देता है ठीक है अब ये इसकी प्लेट है औरिजिनल इसके जरी अगर मैं काटना चाहूं इन सब को तो ये देखिए ये इसक तो वेरी इसली काड़ देती है ये भी नकली पत्र है ये आम अमूमी तोरबे यहां पर बजार में दस्तियाब है बलेक रंग का पत्र है और इसको ये कह कर बेचा जाता है कि ये असल अकीक है जबकि ये चायना से हैवे फेक अकीक है बेसिकली इन अकीकों को भी उसी लगाए और ये इसको इसने काट दिया है अब लुट्स की बात ये है कि ये पत्थर के असली होने की अलामत कैसे हो गई जबके ये आप मेरे हाथ में देख रहे हैं एक शीशे की छोटी सी प्लेट है ठीक है यही शीशा है अब इनको गिन लिजेगा यहां पर जो है नया मैं शीशे से शीशे को काट रहा हूं और आप ये देखिए कि ये मैंने निशानात लगाना शुरू कर दिये और इसने शीशे को काट दिया है तो अब आप मुझे बताएं कि जब शीशा भी शीशे को काट लेता है तो ये किसी पत्थर के असली होने की अलामत कैसे हो गई किया फलाँ पथर ने शीशे को चूंके काड़ दिया तो अब वो पथर असली हो गया तो ये एक इंधाई बेवकुफी की मिसाले हैं जो शीशा काड़ कर पेश की जाती है और बताया जाता है कि शीशे पर काड़ने से जो दराल आ जाए या जो पथर शीशे को काड़ दे वो उसक की पहचान वाजयन बताई है फिरोजे की पहचान बताई है आप मेरी वीडियोस देखिए आपको असल और नकल अकीक पहचानने में असल फिरोजा पहचानने में असल याकूद पहचानने में नीला पहचानने में कोई मुश्किल नहीं रहेगी ये सब की सब जो हैं ये फे ये मैं फिर ये ये खाली जगा है यहां पर मैं इसको कट कर रहा हूं और ये इसने इसको काड दिया है तो शीशा शीशे को काड देता है तो ये पत्थर की उरिजनल्टी होने की निशानी नहीं है नाइन जेम्स हिलंग की तरफ से स्याह अकीक के बारे में जो आपको मालूमा होगा कंपलेटली शार्फ होगा क्योंकि ये डाईयों से नहीं निकलतें इनका किनारा गोल नहीं होता जैसे कि इस एकि को देखें तो इसका किनारा रौंडस में है घोल है ठीक है ओर इसका किनारा जो है वा धार और बनी हु Fact 2 ये दाईयों पर रगड़कर बनाई गया गय जिस पत्थर पर से नाखुन फिसल जाए, वो पत्थर कभी भी असल नहीं होता, वो डाई में बनावा, नकली पत्थर को हो सकता है, लेकिन असल पत्थर वो कभी भी नहीं हो सकता, स्याह कीक मुझे साथ साल तक नहीं मिला, मैंने साथ साल तक नहीं बेचा, फिर मुझे एक ज शकूर में जो सियाक ही कारें ये सब के सब ये मार्किट में अवेलेबल हैं और ये इन्थाई सस्ते दामों हैं जाज़ादा 50-60 रुपे का ये दाना है उससे लेकर ये 100-500 तक दाना है यही एरान एराक शाम मक्का मदीने में बेचे जा रहे हैं औरिजिनल सियाक हीक आपको न authenticated geologist and gemologist ही आपको दे सकता है जो के government के authorized होते हैं इनकी ability इनको एक code number मिलता है इनको license number मिलता है उस license के उपर ये certification करते हैं इस certification की सूरत में इस पत्थर को हरी दे शीशे पर रगड़ावा पत्थर किसी किसम की कोई आपको value नहीं देता नकली पत्थर भी मैं आपके सामने सा दाबित कर दिया कि नकली पत्थर भी शीशे को काड़ देते हैं और एक शीशे का टुकड़ा भी जो है वो शीशे को काड़ देता है तो शीशे का काटना जो है वो बिलकुल भी authenticity नहीं है इस वीडियो आपको अच्छी लगे अपने दोस्तों को भी फिलाईए दोस्तों को भी दीजिए ताके जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं उसके जरीये से वो नकली और असली अकी के वरे में पहचान कर सकें और धोके बाजों से बच सकें जो कि आपको धोका देते हैं सरीहन धोका देते हैं ये बिलकुल जूट और बकवास है कि शीशे को जो दलील से किया करो मैं दलील से आपको समझा रहा हूँ एक चीज़ को अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे शेयर भी कीजिए और दूसरों को भी बताएए वह मालईना इल्ला नाइन जैम्स हिलिंग सेयत खुरम अबास नक्वी